नारायण नारायण नारायण। आज भगवान श्री नारायण के ही महिमा का वर्णन करते हुए भगवान नारायण के सबसे पवित्र और श्रेष्ठ श्री विष्णु सहस्त्रनाम का आज वर्णन करते हैं। विष्णु सहस्त्रनाम एक ऐसा स्तोत्र है जो अधिकांश सनातन धर्म के अनुयायियों को प्रिय है और वे लोग अपने जीवन में इसका पठन पाठन करते रहते हैं। भगवान विष्णु स्वयं इस जगत के प्रथम पुरुष माने जाते हैं। रचयिता, पालनकर्ता आदि जो मुख्य परमात्मा के सारे गुण हैं वे सब भगवान विष्णु में समाहित है। भगवान राम और भगवान कृष्ण उन्हीं के अवतार माने जाते हैं। और विशेषकर जो भगवान विष्णु के उपासक है, जैसे कि तिरुपति बालाजी में, दक्षिण भारत में भगवान कृष्ण और भगवान राम के रूप में, पुंडरीक भगवान के रूप में, अनेक रूपों में भगवान विष्णु के ही ये जो स्वरूप है उन्हीं का ही पूजन सामान्य घरों में होता रहता है। भगवान विष्णु के कुछ रौद्र रूप भी हैं जो विशेष रूप से आवेश अवतार माने जाते हैं, जैसे नरसिंह अवतार, वाराह अवतार आदि। तो इन सब देवताओं के जो उपासक है वे सभी भगवान विष्णु के इस सहस्त्रनाम का पठन पाठन कर सकते हैं। और जो भगवान विष्णु की उपासना करते हैं उन्हें फिर किसी चीज़ का अभाव अपने उनके जीवन में दिखाई नहीं देता। विशेषकर माँ भगवती महालक्ष्मी की उपासना करने वाले या उसकी कामना रखने वाले, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष की कामना रखने वाले यदि भगवान विष्णु के या भगवान विष्णु के किसी एक स्वरूप की आराधना करे तो उन्हें ये सब चीज़ें सहज में प्राप्त हो जाती है। तो सहस्त्रनाम के रूप में बहुत से लोग पढ़ते तो है, परंतु इन स्तोत्रों में जैसा कि मैं अभी तक सभी आप लोगों को समझाता रहा हूँ कि इसमें कुछ त्रुटियां भी रहती हैं, जैसे कि किताबों में छपे रहते हैं। सामान्य रूप से जहाँ भी मिल, जैसे कि ग्रंथों में होता है, बस उसी में से कुछ भाग उठाकर उसमें उसकी, मैंने बताया था कि स्तोत्र की एक पृष्ठभूमि होती है जिसको हम लोग भूमिका कह सकते हैं, और उसकी फलश्रुति भी रहती है, मूल स्तोत्र भी रहता है। तो वो सभी आप उसमें पढ़ने लगते हैं। तो इससे उस स्तोत्र के जो आ, जो श्लोक है उसकी संख्या अधिक हो जाती है और वो स्तोत्र बृहद रूप में हो जाने के कारण उसको पढ़ पाने में थोड़ी कठिनाई होती है। तो इसलिए मैंने उसमें जो सार भाग है, जो आवश्यक भाग है, जो स्तोत्र ही, जो वास्तव में मूल रूप में जो स्तोत्र है उसको ही यहाँ पर रखा है और उसको जो एक upasana के रूप में, sadhana के रूप में उसको हम कैसे सिद्ध कर सकते हैं, कैसे उसका प्रयोग कर सकते हैं, उस हिस्से में हम लोग चर्चा करेंगे। श्री विष्णु सहस्त्रनाम को आप लोग Swami Rupeshwaranand dot in website से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। उसमें विधिवत जो आवश्यक है, जो उस सहस्त्रनाम में वो सारे विषय लिखा हुआ है। तो जो किसी भी स्तोत्र की जो पृष्ठभूमि और उसकी जो फलश्रुति है, जैसे अगर प्रतिदिन एक बार पाठ आप करते हैं तो उसमें आप पढ़ सकते हैं, परंतु यदि उसकी सिद्धि करना चाहते हैं, जैसे आप एक सौ आठ पढ़ना है, हज़ार पाठ करना है, तो ये सब पढ़ने की आवश्यकता नहीं होती है। दूसरी बात, उसमें विनियोग, जैसे कि अभी आप इस स्तोत्र में देखेंगे कि सर्वप्रथम तो विनियोग आता है या उसका संकल्प होता है, फिर बहुत से स्तोत्रों में न्यास भी होते हैं, जैसा कि इस भगवान विष्णु के इस स्तोत्र में न्यास होता है, और ध्यान, ये तीन बातें आती, विनियोग, न्यास और ध्यान। तो ये जब आप, जैसे मान लो मुझे ग्यारह बार पाठ करना है तो विनियोग है, ध्यान है और न्यास है, मैं उसको एक बार ही करना पड़ेगा। और जो मूल स्तोत्र है जहाँ से आरंभ होता है विश्वम विष्णु वषटकारो, तो वहाँ से जो आरंभ होता है, तो और जहाँ वो स्तोत्र समाप्त होता है वहाँ तक एक पाठ करना, फिर पुनः हमको विनियोग, फिर न्यास और ध्यान पुनः करने की आवश्यकता नहीं होती है। ध्यान तो, ध्यान में भी कुछ रहस्य होता है। अब मैं कभी समय मिलेगा तो बहुत आ, इसके जो गूढ़ रहस्य होते हैं स्तोत्रों के, उसके गूढ़ रहस्य को समझाते हुए मैं कभी वो विषय रखूँगा। परंतु इस भयवश की video बहुत लंबा हो जाता है, बड़ा हो जाता है, तो इसलिए जो है हम उस विषय में ज़्यादा जाना नहीं चाहते हैं, परंतु कभी इस विषय को रखेंगे हम अलग से किसी एक video के माध्यम से।
तो इसमें विनियोग है, न्यास है और ध्यान है। ध्यान में जैसे शांताकारम भुजगशयनम, जैसे भगवान विष्णु का हम लोग स्वरूप का ध्यान करते हैं। जब हम पाठ करते हैं, किसी भी स्तोत्र का पाठ करें या जप का कोई जप करते हैं, तो उसका, उस मंत्र का, उस स्तोत्र का ध्यान उसमें लिखा होता है। ध्यान का मतलब ये है कि जब आप उस जप को करते हैं, पाठ को करते हैं, तो उस समय पाठ करते समय आपका मन, आपका जो ध्यान है वो उस इष्ट देवता के या जो उस मंत्र के, उस स्तोत्र पाठ के जो देवता है और उनके जो ध्यान का जो स्वरूप उस स्तोत्र में लिखा हुआ है उसके अनुसार उसका ध्यान करना चाहिए, मानसिक रूप से ध्यान करना चाहिए। जैसे वास्तव में ये जो जप है, स्तोत्र पाठ आदि है, तो ये योग का जो छठवां अंग है जिसे हम धारणा कहते हैं, वो एक प्रकार से धारणा ही है और धारणा के आगे का जो भाग है वो है ध्यान। तो धारणा से ध्यान की ओर हमें आगे बढ़ना है, तो हमें उसमें पाठ करते समय, स्तोत्र आदि का पाठ करते समय या जप करते समय किसी मंत्र का, उस देवता का ध्यान करते रहना चाहिए मानसिक रूप से। और विनियोग एक बार हाथ में जल लेकर विनियोग पढ़ना है, विनियोग पढ़ के जल को भूमि पर छोड़ देना है, फिर उसके बाद न्यास करना है, न्यास करने के बाद ध्यान। तो ध्यान करना है, ध्यान पढ़ना चलो ठीक है, आप शांताकारम भुजगशयनम अपने श्लोक बोल दिया ठीक है, लेकिन वो श्लोक बोलने के लिए मुख्य रूप से नहीं है, वो उसका ध्यान करने के लिए। परमात्मा शांत आकार कैसे स्वरूप है उनका, शांत आकार है, भुजंग शयन, भगवान वो विष्णु जो है श्री सागर में शेषनाग पर शयन किए हुए हैं। तो इस प्रकार से हमारे मस्तिष्क में जब हम ये ध्यान करते हैं या हम जब पाठ करेंगे तो हमारे मस्तिष्क में उनकी एक छवि जो है वो प्रकट हो जानी चाहिए। इस प्रकार से आप ध्यान करें और उसके बाद पाठ आरंभ करें। तो प्रतिदिन आप इसका एक, दो, तीन जितना आप चाहे पाठ कर सकते हैं, परंतु पाठ करने के पूर्व इसको सिद्ध करना है तो सिद्ध कैसे करें, ये मुख्य रूप से विषय आता है। तो मैं सिद्ध के लिए सिद्ध इसकी जो भगवान विष्णु की जो मुख्य रूप से जो तिथियाँ होती है जिसमें वो सिद्ध जो भी उनके कोई भी स्तोत्र आदि पाठ या जप मंत्र आदि है जो सिद्ध किए जा सकते हैं, तो उसमें सर्वप्रथम है देवोत्थान एकादशी, जिस दिन समस्त देवता उत्थान को प्राप्त होते हैं, उसको हरि प्रबोधिनी एकादशी भी कहते हैं। तो इस इस दिन आप 108 विष्णु सहस्त्रनाम के पाठ कर सकते हैं। तो जैसे ही आप पूजन, भगवान विष्णु का पूजन करने के बाद विनियोग आदि करके फिर इसका पाठ करें तो इसमें आप एक शॉर्ट पाठ कर सकते हैं, तो ये सिद्ध हो जाएगा। इस, इसके अतिरिक्त अक्षय तृतीया, दीपावली, चैत्र शुक्ल प्रतिपदा जो भारतीय नववर्ष होता है जिसको गुड़ी पड़वा भी कहते हैं, तो इस नववर्ष के दिन भी आप चैत्र शुक्ल प्रतिपदा को भी आप इसको सिद्ध कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त जो है दीपावली सबसे शुभ मुहूर्त होता है, होली, ग्रहण काल हो गया, और अन्य जो भगवान विष्णु की जो मुख्य तिथियाँ जैसे कि श्री कृष्ण जन्माष्टमी, श्री राम नवमी, वाराह जयंती, वामन जयंती, नारसिंह जयंती, जो भगवान विष्णु के जो अवतार हुए हैं उन अवतारों में जो उनकी जयंती होती है, जिस दिन उनका जयंती मनाई जाती है, वो अपने आप में वो एक सिद्ध मुहूर्त होता है। और आ, उस दिन आप 108 पाठ करके इस विष्णु सहस्त्रनाम को सिद्ध कर सकते हैं। जब ये विष्णु सहस्त्रनाम सिद्ध हो जाए तो उनके नामों से आप हवन भी कर सकते हैं। जैसे विश्वम भगवान विष्णु का नाम है तो ओम विश्वाय स्वाहा, इस तरीके से आप घी से आहुति देते हुए आप उत्तर मुख होकर पूरब मुख होकर एक एक हज़ार आहुतियाँ भी दे सकते हैं। और ये बात तो आप निश्चित मानिए कि जिस घर में विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ होता है, भगवान विष्णु के नाम से हवन होता है, तो आप निश्चित समझ लीजिए कि उस घर में दरिद्रता, दुख, कष्ट, रोग, शोक आदि ये सब चीज़ें नहीं होते। अधिकांश सनातन धर्म को मानने वाले, हिंदू धर्म को मानने वाले जो लोग हैं, जो श्रद्धालु है, जो उपासक है, वे साधन भजन तो करते हैं, upasana तो करते हैं, परंतु उस upasana की जो शास्त्रीय पद्धति से जो विधि है उससे ये विमुख हो गए हैं। जैसे कि हम लोग अधिकांश ये समझ, अधिकांश लोगों में मैं देखता हूँ कैसे पूजा पाठ करना है तो घर में मंदिर बना होता है, विभिन्न प्रकार के देवताओं की मूर्तियाँ रखी होती है, इष्ट देवता निश्चित होता नहीं है। फिर हम लोग आते हैं घरों में, जहाँ भी कई मंदिर से गए वहाँ सब फोटो और मूर्तियाँ विभिन्न प्रकार के रख के सजा देते हैं कि चलो भाई हमारा पूजा घर हो गया। अब एक निश्चित हमें पता नहीं होता कि किन की पूजा करना है। कुछ लोग तो हनुमान चालीसा या कुछ इस तरीके से जो आज बाज़ार में उपलब्ध है, कहीं से भी कोई किताब या ग्रंथ उठा के बस उसी को पढ़ने लगते हैं, उसको एक सौ बार पढ़ लिया, एक, एक बार दो बार पढ़ लिया, या धूप बत्ती अगरबत्ती दिखा दी, बस हो गया पूजा। तो ये शास्त्रीय पद्धति से नहीं है। शास्त्रीय पद्धति वही है जो हमारे शास्त्रों में वर्णित है। किसी संत गुरु के मार्गदर्शन में जब आप उसकी विधि सीखते हैं तब वो शास्त्रीय पद्धति से माना जाता है। तो जैसे अगर यदि आपके इष्ट भगवान विष्णु हैं, आप भगवान विष्णु को इष्ट मानते हैं, या भगवान विष्णु के किसी स्वरूप का आप आराधना करते हैं तो आप विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ कर सकते हैं। तो उसका पाठ करने के पूर्व उसकी सिद्धि बहुत आवश्यक है। एक बार आप इस विष्णु सहस्त्रनाम को सिद्ध कर लें तो उसके आप प्रयोग भी कर सकते हैं। प्रयोग में जैसे कि मैंने आपको बताया, हवन करना हुआ, कम से कम पूर्णिमा अमावस्या की तिथि को एक एक हज़ार बार घर में नहीं कुछ समझ में आता है तो अग्नि जलाकर बस आप उत्तर मुख पूर्व मुख होकर स्नान आदि करके, चाहे आप रात्रि में भी कर सकते हैं, एक हज़ार आहुतियाँ दे दीजिए घी से, बस हो गया हवन। अब उसमें बहुत सारे विधान होते हैं हवन के आदि, परंतु जो सात्विक और निष्काम भाव से उपासना की जाती है, सात्विक देवताओं की उपासना की जाती है, उसमें ये सब बातें जो कुछ कमियां रह जाती है अज्ञानवश, तो वो कमियां पूर्ण हो जाती हैं और उसका जो लाभ है वो अवश्य मिलता है। और अपने कल्याण के लिए, भगवान की प्रसन्नता के लिए संकल्प करना चाहिए, विनियोग करना चाहिए। उसमें अगर यदि दोष रह भी जाए तो सात्विक देवता उस कमियों की तरफ ध्यान नहीं देते हैं और जैसे भी आप श्रद्धा भाव से जो भक्ति उपासना करते हैं वो सफल हो जाती है। तो यदि किसी प्रकार की इस प्रकार से घर में ऐसा लगता हो कि नहीं हमारे घर में बहुत एक प्रकार से आजकल वातावरण भी वैसा बन गया है, नकारात्मक, तामसिक और एक दूसरे के प्रति राग द्वेष इतना अधिक बढ़ गया है और ये निरंतर अभी बढ़ता ही जाएगा, क्योंकि भौतिकवादिता के प्रभाव के कारण भौतिकवाद का जो विकास हुआ है ये वास्तव में एक भयानक विनाश विनाश का एक स्वरूप है जो पूरे विश्व में नकारात्मकता को, अशांति को बढ़ावा देगा। तो ये तो बढ़ता ही जाएगा। तो ऐसे परिस्थिति में इसका प्रभाव प्रत्येक व्यक्ति पर, घर परिवार में आप सब देख ही रहे हैं। समाज में जिस तरीके से वातावरण बन रहा है, जिस तरह की घटनाएं घट रही हैं, ये आने वाले समय में अच्छे संकेत नहीं है। और एक समस्त मानव जाति के लिए, किसी व्यक्ति विशेष की बात नहीं है, और न केवल ये भारत तक सीमित है, बल्कि पूरे विश्व में ऐसी परिस्थितियाँ उत्पन्न होगी जो आने वाले समय में मानव जाति के लिए बहुत भयानक विनाशकारक सिद्ध होगी। तो ऐसे समय में जब ऐसी घटनाएं घटती है तो अंत में ईश्वर की कृपा के ही आवश्यकता पड़ती है। ईश्वर ही एकमात्र आधार उस समय हमें दिखाई देता है। तो ऐसे ईश्वर की जो हमें आराधना करनी चाहिए। अभी कुछ समय पहले हमने कहीं उसमें सुना था कि ऑस्ट्रेलिया में एक बहुत बड़ी एक अग्नि आग, जैसे जंगल में आग लगती है, बहुत आग लगी हुई है, जल सेना, वायु सेना, थल सेना और वहाँ का फायर ब्रिगेड, पुलिस, सब लोग लग गए, लेकिन फिर भी वे लोग आग को बुझा नहीं सके।
और अंत में फिर उनको भी लगा कि नहीं, अब तो बस परमात्मा ही हमारी रक्षा कर सकता है। और जब वर्षा हुई तब वो, वो जो है वो आग शांत हो गई, अग्नि शांत हुई। इस प्रकार के जो प्रकृति के विपरीत आचरण हम लोग जो कर रहे हैं, भौतिकवाद को बढ़ावा दे रहे हैं, उसके कारण जो हमें विभिन्न प्रकार के ऐसे प्राकृतिक प्रकोप हमें झेलने पड़ेंगे, तो उस समय में उन उन प्रकोपों से हमारी रक्षा भगवान की आराधना और उपासना से ही संभव है। और ऐसे समय में ये जो भगवान विष्णु नारायण है, जिनको मन हम लोग इस जगत के रचयिता पालन करता मानते हैं, तो उनकी उनके नाम की आराधना करते, उनकी उपासना करते, तो वो एक श्रेष्ठ उपाय और सहज साधन माना जाएगा। तो इसलिए आप उसमें हवन कर सकते हैं। और कभी ऐसा कोई पर्व है जैसे श्री कृष्ण जन्माष्टमी है, हमें समझ में नहीं आता है कि हम क्या करें, तो बस कुछ लोग जो है अपना आजकल तो बस माइक लगा कर हो, एक प्रकार से प्रदूषण फैलाने के अतिरिक्त तो इसी को ही धर्म समझा समझा जा रहा है। तो वास्तव में ये धर्म के विकृत स्वरूप है। जहाँ धर्म उसको शांति की तरफ ले जाना चाहिए, अज्ञानता से ज्ञान की ओर बढ़ना चाहिए, उसको अंधकार से प्रकाश की ओर बढ़ना चाहिए, मृत्यु से अमरता की ओर बढ़ना चाहिए, तो वो ये सब उद्देश्य न रख कर बस एक मनोरंजन का साधन धर्म को मान लिया है और ये भौतिक साधनों ने धर्म का स्वरूप एकदम विकृत कर दिया है। दीपावली की रात में पटाखे को फोड़ना और वातावरण को प्रदूषित करना, ये सारी जो विकृतियाँ जो है हमारे धर्म क्षेत्र में प्रवेश करने के कारण हमें ये समझ में नहीं आता है कि वास्तव में धर्म का जो लाभ हमें मिलना चाहिए वो हमारे जीवन में दिखाई क्यों नहीं देता। तो उसका कारण यही है कि हम धर्म के वास्तविक स्वरूप से भटक चुके हैं। तो ऐसे ही जन्माष्टमी के दिन होता है, तो बस बहुत कई कई क्षेत्रों में तो जन्माष्टमी का मतलब बस दही हांडी करना, उसको फोड़ना, बस इसी को जन्माष्टमी मानेंगे। कहीं कहीं मान लीजिए जो भगवान की जो अच्छी संस्थाएं उपासना और प्रचार, भगवान की भक्ति आदि का प्रचार करने वाली जो संस्थाएं हैं, तो वो लोग भगवान कृष्ण की जो उपासना है, पूजा पाठ है या कोई ऐसा विशेष कार्यक्रम आदि का आयोजन करते हैं। परंतु जो लोग उसमें भाग नहीं ले पाते हैं, घर में बैठे रहते हैं कि चलो अब हम क्या करें, कैसे करें, तो फिर ऐसे समय में आप लोग इस भगवान विष्णु के सहस्त्र नाम का, जैसे अगर आप संकल्प कर ले आठ बजे नौ बजे बैठ जाए आप, तो आप ग्यारह बारह बजे तक, एक बजे तक, दो बजे तक आप उसका पाठ कर सकते हैं, एक सौ आठ बार पाठ उसका कर सकते हैं आप लोग। यार एक बार अभ्यास हो गया तो आप मान के चलिए कि यदि एक बार इसको ठीक से एक सौ आठ बार पढ़ लिया जाए, नवरात्रि में भी आप इसको पढ़ सकते हैं, ग्यारह ग्यारह पाठ करके भी आप इसको नौ दिन में इसको आप सिद्ध कर सकते हैं।
तो इस प्रकार से एक बार ये याद पाठ पूर्ण हो गया तो ये कंठस्थ ही हो जाएगा आपको पूरे एक हज़ार नाम में, जैसे एक प्रकार से जैसे आप मुख में ही बैठ जाएंगे वो। तो आप ऐसी जब स्थिति उत्पन्न हो जाए तो समझ लीजिए कि वो आपको सिद्ध हो गए हैं। तो जब भी कोई संकट आ जाए, कोई परेशानी आ जाए, कष्ट आ जाए, तो ऐसे समय में भगवान विष्णु के नाम का पाठ आप कर सकते हैं। उनका पूजन करके भगवान विष्णु के नाम का जैसे ग्यारह बार, इक्कीस बार पाठ करके जो भी प्रार्थना है, जो भी कामना है, वो भगवान विष्णु के चरणों में समर्पित कर सकते हैं। तो इस तरीके से ये विष्णु सहस्त्रनाम स्तोत्र है और इसकी महिमा तो उसी में लिखी हुई फलश्रुति के रूप में जो बातें आई है उसमें संस्कृत में है, फिर भी आप उसको समझ सकते हैं। और ये एक बहुत ही दिव्य स्तोत्र है और एक भगवान विष्णु की आराधना भी है, मोक्ष प्रदान करने वाली, भक्ति प्रदान करने वाली, ज्ञान प्रदान करने वाली है, धर्म की प्राप्ति कराने वाली है ये उपासना है। अर्थ और काम को भी जो अपेक्षा करते हैं, जो आर्त और अर्थार्थी जो भक्त होते हैं, वे लोग भी यदि विष्णु सहस्त्रनाम की आराधना करें तो उनका भी उससे बहुत कल्याण होगा और उनकी साधना उपासना में इससे बहुत अधिक लाभ होगा। तो एक सहज, सरल और बिना कोई विशेष आडंबर के और सटीक प्रभाव देने वाली ये उपासना है। तो इसमें आप लोग इस विष्णु सहस्त्रनाम का अपने जीवन में अवलंबन कर ले सकते हैं। और अधिक इसके विषय में क्या कहे, परंतु स्वयं महाभारत में इसका वर्णन आया है। ये जो विष्णु सहस्त्रनाम है जिसका मैंने अभी इसमें वर्णन किया है, ये महाभारत में जो भगवान व्यास जी ने जो रचना की है वो विष्णु सहस्त्रनाम है। इसके अतिरिक्त पद्म पुराण में, गरुड़ पुराण में, स्कंद पुराण में, नारद पंचरात्र आदि ग्रंथों में भी विष्णु सहस्त्रनाम का वर्णन आता है। तो उनमें थोड़ा बहुत भेद हो सकता है, परंतु ये जो महाभारत के अंतर्गत जो विष्णु सहस्त्रनाम है वो मैं आप लोगों के सामने रखा है। और आप इसको चाहे तो वेबसाइट से Swami Rupeshwaranand dot in website से इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं और इसका पाठ, इसके सिद्धि और प्रयोग करते हुए आप अपना कल्याण कर सकते हैं। नारायण नारायण नारायण।